नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल RJ Easy Concept में। तो देखिए भाइयों, आज है 17 फरवरी और 17 फरवरी से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में हम आज जानेंगे। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर जाएंगे। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो होगा डी, दक्षिण कोरिया। अब देखिए यहाँ पे दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया नाम आया है तो दक्षिण कोरिया के बारे में भी आप जान लीजिए कि दक्षिण कोरिया की पहले हम बात करें कैपिटल की, तो इसकी कैपिटल क्या है? सियोल। क्या है भाइयों? सियोल। और देखिए अगर इसकी करेंसी की बात करें, मुद्रा की, तो इसकी मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन। क्या है भाइयों? दक्षिण कोरियाई वॉन। ठीक है। और देखिए अगर इसके प्रेसिडेंट की बात करें तो इसका प्रेसिडेंट है मून जे इन। ठीक है भाइयों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, हाल ही में किसे चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो देखिए भाइयों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सुनील चंदानी को चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया। और अब देखिए इस क्वेश्चन में पहले जो इससे पूर्व जो चुनाव आयुक्त थे वो थे सुनील अरोड़ा। कौन थे भाइयों? सुनील अरोड़ा। अब देखिए सुनील अरोड़ा हमारे इससे पहले चुनाव आयुक्त थे और उन्हें अब क्या बना दिया गया? मुख्य चुनाव आयुक्त। ठीक है भाइयों, और कौन से नंबर के? तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है सुनील अरोड़ा को, और सुनील चंद्र चुनाव आयुक्त है। आगे चलते हैं भाइयों अगले क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में भारत अमेरिका वाणिज्य संवाद कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए भाइयों भारत अमेरिका वाणिज्य संवाद आपका नई दिल्ली में आयोजित किया गया। ठीक है भाइयों, नई दिल्ली में भारत वाणि भारत अमेरिका वाणिज्य संवाद आयोजित किया गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, हाल ही में भारत ने किस देश से मोस्ट फॉरवर्ड्स नेशन का दर्जा वापस लिया है? फेवर्ड्स नेशन का दर्जा वापस लिया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी के पॉइंट ऑफ व्यू से भाइयों, मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा पाकिस्तान से वापस लिया गया है। किससे लिया गया है भाइयों? पाकिस्तान। तो आपका ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है भाइयों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में किस राज्य में पेयजल आपूर्ति के लिए भारत ने विश्व बैंक के साथ चालीस, चालीस मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाइयों, भारत ने विश्व बैंक के साथ 40 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है, वो किस राज्य के लिए किया है? हिमाचल प्रदेश के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी इसका एकदम राइट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आया विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक के बारे में भी आप जान लीजिए। अब देखिए वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1945 में। ठीक है, और वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी। कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी। ठीक है भाइयों, आगे देखिए इसके जो अभी हेड है वो कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। कौन है भाई? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा।
आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर छः, हाल ही में हेलीकॉप्टर निर्माता पवन हंस का सीएमडी किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए भाइयों, इसका जो ऑप्शन सी है वह सही हो जाएगा, बीपी शर्मा को हेलीकॉप्टर निर्माता पवन हंस का सीएमडी नियुक्त किया गया है। ठीक है भाइयों, आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सार्वभौमिक वृद्धावस्था पेंशन योजना घोषित की है? कौन सी भाइयों? सार्वभौमिक वृद्धावस्था पेंशन योजना। तो ऑप्शन ए बिहार राज्य ने सार्वभौमिक वृद्धावस्था पेंशन योजना लागू की है या घोषित की है। अब देखिए जैसे ही नाम है सार्वभौमिक वृद्धावस्था पेंशन योजना, तो इसके बारे में भी जान लीजिए आप। तो देखिए ये क्या है, इसमें ऐसा है कि जो घर का मुखिया होता है, जो गवर्नमेंट जॉब नहीं करता है, तो उसको चार सौ रुपये प्रतिमाह देने की योजना चलाई गई है। चार सौ रुपये प्रतिमाह पेंशन देने की योजना चलाई गई है। आगे चलते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, हाल ही में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना किस मंत्रालय ने शुरू की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाइयों, क्या है कि हाल ही में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना किस मंत्रालय ने शुरू की है? तो देखिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। क्या हो जाएगा? श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। तो देखिए अब यहाँ पे नाम है प्रधानमंत्री श्रम यो, योगी मानधन योजना। तो इसके बारे में जानते हैं, ये योजना क्या है? ये असंगठित मजदूर को, ये क्या है? असंगठित मजदूर को तीन सौ तीन हजार रुपये मानदेय देने की योजना है। यानी प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना किस मंत्रालय ने लॉन्च की है? श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने। और ये योजना क्या है? जो असंगठित मजदूर होते हैं उनको तीन हजार रुपये मानदेय देने की योजना है। ठीक है भाइयों, आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पेटा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो उसका नाम होगा ब्रैडली कपूर। क्या नाम है? ब्रैडली कपूर। आगे चलते हैं भाइयों, अगला क्वेश्चन, हाल ही में सात हजार बहत्तर हजार चार सौ, कौन सा भाइयों? हाल ही में बहत्तर हजार चार सौ असॉल्ट राइफल खरीदने के लिए हमारे देश भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? भाइयों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, बहत्तर हजार चार सौ असॉल्ट राइफल खरीदने के लिए भारत ने अमेरिका के साथ समझौता किया है। ठीक है भाइयों, आतंकवाद से लड़ने के लिए। आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हाल ही में सीबीडीटी।
के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखो भाई, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो राइट हो जाएगा, पीसी मोदी। कौन है? पीसी मोदी। पीसी मोदी को सीबीडीटी के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अब देखिए यहाँ पर नाम आया है सीबीडीटी, तो सीबीडीटी के बारे में जान लीजिए। इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है central board of direct taxes. वापस रिपीट कर देता हूँ, central board of direct taxes. आप देखिए कल का जो क्वेश्चन था, कल का वीडियो का लास्ट वीडियो क्वेश्चन हमारा क्या था, पूछा गया क्वेश्चन, तो वो देखिए कि हाल ही में एक्सरसाइज राहत का समापन कहाँ हुआ है? क्या हुआ है भाइयों? हाल ही में एक्सरसाइज राहत का समापन कहाँ हुआ है? तो वो इसका आंसर होगा जयपुर। ये एक्सरसाइज राहत समापन कहाँ हुआ है? जयपुर में। तो इसका सही आंसर होगा जयपुर। आगे चलते हैं, देखिए किस मंत्रालय ने ई औषधि पोर्टल लॉन्च किया है? देखिए भाई, किस मंत्रालय ने ई औषधि पोर्टल लॉन्च किया है? आज का आपका क्वेश्चन ऑफ द डे क्या होगा कि किस मंत्रालय ने ई औषधि पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका आंसर आप कमेंट में दें और डिटेल में आंसर दें, क्योंकि डिटेल में आंसर देने से आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद हो याद हो जाएगा। ठीक है भाइयों, मिलेंगे अगले वीडियो में।